बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to CBEL concept based education learning YouTube channel. मैं हमाद अहमद आपका ट्यूटर। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे FSc part 1 physics. Students आपको पता है हम annual examination 2023 की पेपर पेयरिंग स्कीम आप स्टूडेंट्स से शेयर कर रहे हैं। इस पेयरिंग स्कीम में आपको फिजिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्लस उनका सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जा रहा है और ये सोल्यूशन स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा सिंपल वर्ड्स में लिखा हुआ है। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें ताकि आपके साथ साथ उनका भी बेनिफिट हो। और ये पेयरिंग स्कीम Punjab के तमाम बोर्ड्स के स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल है, चाहे आप Punjab के किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हैं, लाहौर, गुजरांवाला, आप गुजरात, सरगोधा, साहिवाल, मुल्तान, फैसलाबाद, या आप स्टूडेंट्स फेडरल यानी कि इस्लामाबाद बोर्ड से बिलोंग करते हैं, तो ये वीडियोस आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट इंशाअल्लाह ताला साबित होंगी। तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम क्या आपसे शेयर करने लगे हैं, ये शेयर करने लगे हैं कि important question of chapter number one, chapter के अंदर से क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ सकता है, प्लस उनका सोल्यूशन भी आपको बताने लगे हैं। लास्ट प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने क्या बताया था, आपसे ये शेयर किया था कि chapter no1 Measurements उसकी एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चन हैं उनमें से कौन से आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को याद करना है, प्लस उनका सिंपल वर्ड्स में सोल्यूशन क्या था वो आपसे शेयर किया है। वो वीडियो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने पुट कर दिया है, लगा दिया है, लिंक प्रोवाइड कर दिया, आप स्टूडेंट्स जाएं उस वीडियो से भी बेनिफिट उठा लें। अब स्टूडेंट्स हम चलते हैं पेज की तरफ, मूव ऑन करते हैं ताकि पेज के ऊपर लिखे गए हुए तमाम क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया जाए आपसे। और ये 15 सिर्फ क्वेश्चन है, इन 15 क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, प्लस सोल्यूशन भी बताया गया है ताकि आप स्टूडेंट्स को अगर डिफिकल्ट लगता है किसी और, अ, सोल्यूशन बुक से देखना या नोट्स वगैरह से याद करना तो आप इससे बेनिफिट उठा सकते हैं। चलिए अब हम पेज की तरफ मूव ऑन करते हैं।
अच्छा तो स्टूडेंट्स देखें, अब आपको ना ये पेज फर्स्ट शो हो रहा होगा आपकी स्क्रीन पर। ये तमाम वो क्वेश्चन हैं जो आपकी बुक के अंदर से, मतलब चैप्टर के अंदर से, जो फर्स्ट चैप्टर के अंदर से जो क्वेश्चन है ना, वो मैंने लिए हुए हैं। नंबर वन क्वेश्चन जो आपने करना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है तमाम Punjab के बोर्ड्स के रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए, मतलब चाहे आप लाहौर से लिंक्ड हो, चाहे गुजरांवाला से हो, चाहे आप गुजरात से हो, चाहे आप इस्लामाबाद जिसे फेडरल बोर्ड भी कहते हैं, रावलपिंडी यानी कि Punjab के किसी भी बोर्ड से आप बिलोंग हो ना, तो आपने यही क्वेश्चन करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखें, कहता है what choice would you have zero as a significant figure, explain in reasons. उसके कहने का मतलब है कि जो आपने सिग्निफिकेंट फिगर में जीरो, जीरो का पढ़ा था ना कि जीरो लेफ्ट के, जीरो अगर किसी भी डिजिट के साथ किसी भी वैल्यू के लेफ्ट साइड पे है तो उसकी क्या अहमियत है, क्या हमें उसको काउंट करना चाहिए या नहीं काउंट करना चाहिए, ये वो कह रहा है। फिर इसी आंसर के अंदर आपको ये मिलेगा कि जीरो अगर मिड में हो तो क्या वो काउंट होता है, जीरो अगर बिल्कुल राइट के ऊपर हो किसी भी डिजिट के किसी भी वैल्यू के तो उसकी क्या अहमियत है, ये चीज आपने एक्सप्लेन करनी है। मैंने बहुत सिंपल वर्ड्स में आप स्टूडेंट्स के लिए लिखा हुआ है ताकि आप स्टूडेंट्स को याद करने में कोई, अ, परेशानी ना हो, कोई डिफिकल्टी ना हो, क्योंकि स्टूडेंट्स आपको नहीं पता कि FSc में सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स क्यों मार खा जाते हैं, उनको इंग्लिश याद करने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। अब देखें नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो है difference between precision and accuracy. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, जिसको मैं साथ साथ बोलता भी जाऊंगा आपको कि ये कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जो सबसे ज्यादा, इनमें से भी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मोस्ट क्वेश्चन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। उसकी वजह क्या है, ये, ये हर बोर्ड में ना, चाहे आप Punjab के किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हो ना, हर साल एक साल छोड़ के दूसरे साल उसने ये क्वेश्चन तो लाजमी डाला होता है। अब प्रिसीशन और एक्यूरेसी एक मिनट में आपको एक लाइन में सिर्फ समझा देता हूं, मतलब आपको मतलब समझ आ गया तो समझ लीजिएगा डेफिनेशन आपको आ जाएगी। प्रिसीशन का मतलब होता है प्रिस्क्राइब, मतलब कहने का वो वैल्यू जो हकीकत से करीब तर हो। मैं कहता हूं कि ना 100 में से ना मुझे एक वैल्यू चाहिए, 100 में से 80 मार्क्स लेके आओ। अगर कोई स्टूडेंट से 75 लेके आता है, 76 लेके आता है, 77 लेके आता है, 78 लेके आता है, 79 तक लेके आता है, तो वो समझे वो प्रिसीशन वैल्यू है, वो प्रिस्क्राइब्ड वैल्यू है, इस अमल को प्रिसीशन कहेंगे, ठीक है। अब एक्यूरेसी किसे कहेंगे? एक्यूरेट, एक्यूरेसी का मतलब होता है वो वैल्यू जब हम एक्सपेरिमेंट के थ्रू करेक्ट वैल्यू लेके आए, चाहे हम एक्सपेरिमेंट में यूज कर रहे हो, स्क्रू गेज यूज कर रहे हो, चाहे हम, अ, उसमें स्टॉप वॉच यूज कर रहे हो, वर्नियर कैलिपर यूज कर रहे हो। तो मैंने एग्जांपल दिया कि एक बच्चे ने 100 में से 18 नंबर लेके आना है, तो अगर वो स्टूडेंट्स जो एग्जैक्ट 80 नंबर लेके आएगा तो याद रखिएगा वो एक्यूरेसी के अमल में आएगा। यही है इसका डिफरेंस। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखें ये आपका पेज नंबर 2 है, इसके ऊपर आपको थर्ड क्वेश्चन मिलेगा। व्हाट आर द, या, या इसको इस तरह कह लें कि two uses of dimensional analysis, dimensional analysis के दो इस्तेमालात बताएं। अब ये क्वेश्चन मैंने दो तरह से लिखा हुआ है, पहले मैंने दो यूजेस लिखे हुए हैं वो काफी लेंथी हैं, फिर उसके बाद मैंने और डाला, और डालने के बाद फिर मैंने दो यूजेस लिखे हैं, ये थोड़े शॉर्ट हैं। अगर आप स्टूडेंट्स ऊपर वाले दो यूजेस लिखना चाहते हैं चाहे ऊपर वाले दो यूजेस लिख लें, अगर नीचे वाले दो यूजेस लिखना चाहते हैं आपको नहीं याद होता, वो स्टूडेंट्स जिनको नहीं याद होता तो वो क्या करें, नीचे वाले दो यूजेस भी पेपर में लिखाएंगे ना तो इंशाअल्लाह ताला आपका वो रॉन्ग नहीं करेगा, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। लेकिन आपने ना ऊपर वाली जो लाइन है ना, following are the two main uses of dimensional analysis, यानी कि डायमेंशनल एनालिसिस जो प्रोसेस है ना वो किस मकसद के लिए यूज होता है। नंबर 1 आपको समझा देता हूं, ये जो डायमेंशनल एनालिसिस का जो आपका टॉपिक है ना, इसकी मदद से हम कोई भी फार्मूला, कोई भी इक्वेशन हम ड्राइव करते हैं। आपने पढ़ा भी होगा, जैसे आइंस्टाइन की इक्वेशन है उसको भी ड्राइव इसी से किया गया है। जैसे V F is equal to V I minus plus A T square, तो इसको भी ऐसे ड्राइव किया गया, यानी कि जो आपकी इक्वेशंस हैं मोशन की। अब दूसरा इसका क्या काम है, हम इसकी मदद से फार्मूला बना सकते हैं, इक्वेशन बना सकते हैं और उसको ड्राइव भी कर सकते हैं। ड्राइव का मतलब होता है उसको मजीद एक्सटेंड कर सकते हैं, उसको सही प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट आने वाले क्वेश्चन में बताऊंगा कि ड्राइव का क्या मतलब होता है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा, डिफरेंशिएट या डिफरेंस बिटवीन, दोनों वर्ड्स आ सकते हैं, डिफरेंस बिटवीन या differentiate between systematic error, random error. तो स्टूडेंट्स रैंडम एरर क्या होता है? रैंडम एरर एक ऐसा एरर होता है जो ना एक इंस्ट्रूमेंट से हम, चाहे वो इंस्ट्रूमेंट आपका वर्नियर कैलिपर हो, स्क्रू गेज हो, उसकी मदद से जब भी हम मेजरमेंट लेना तो वो मेजरमेंट में एरर बार बार रिपीट हो, ठीक है। अब जो सिस्टमेटिक एरर है इसका आंसर जो है वो नेक्स्ट पेज पे है। चलें अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ मूव ऑन करते हैं। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा इस पेज के ऊपर आपको क्या शो हो रहा है, सिस्टमैटिक एरर। सिस्टमैटिक एरर ऐसा एरर होता है जब हम किसी भी मेजरमेंट को किसी भी इंस्ट्रूमेंट से लेते हैं, चाहे वो स्क्रू गेज हो, स्टॉप वॉच हो या वर्नियर कैलिपर हो, तो जो फिगर में डिफरेंस है ना, जो वैल्यूज में डिफरेंस है, जो वैल्यू में फर्क आ रहा है, जैसे मिसाल के तौर पर पहली दफा मैंने मेजरमेंट ली तो मेरी, मेरी वैल्यू के अंदर फर्क क्या आ रहा है, जो आंसर मैंने चाहिए, मुझे आंसर चाहिए 80, लेकिन मेरा जवाब आ रहा है 75, तो फर्क 5 का आ रहा है ना। जब भी मैं किसी भी इंस्ट्रूमेंट से इस, इसको, इस मेजरमेंट को बार बार लेता हूं ना, तो मेरा जो फर्क है वो बार बार 5 का ही आ रहा है, फर्क मेरा डिक्रीज नहीं कर रहा, ना ही इंक्रीज कर रहा है। 75 से ना ही 76 हो रहा है, ना ही 74 हो रहा है, तो ऐसे एरर को सिस्टमेटिक एरर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपका क्वेश्चन नंबर 5 होगा write the dimension of force. जैसे आपने प्रीवियस किया था ना एक्सरसाइज के अंदर dimension of pressure and density, इसी तरह फोर्स की क्या डायमेंशन है ये देखें, आपको एक्सप्लेन किया हुआ है कि फोर्स की डायमेंशन को आपने किस तरह लिखना है। तो स्टूडेंट्स यही है ड्राइव द फार्मूला। आपने पढ़ा था ना पीछे क्वेश्चन कि यूज क्या है इसका डायमेंशन एनालिसिस का, कि ये फार्मूले को क्या करता है, ड्राइव करता है, बनाता है। तो ये देखो ये फोर्स का फार्मूला, फोर्स की डायमेंशन इस तरह बनती है। ये क्वेश्चन नंबर 5 है आपका। अब हम क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ मूव ऑन करते हैं। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा, अब नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी हर Punjab के हर बोर्ड में एक साल को छोड़कर दूसरे साल ये लाजमी डालता है आपको ये क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है, कहता है what is the dimension and unit of gravitational force in the formula of F is equal to, uh, M one M two over R square. तो स्टूडेंट्स ये जो फार्मूला आपके सामने लिखा हुआ है ना, ये फार्मूला भी वो आगे लिख सकता है, आपको इतना, इतना भी क्वेश्चन वो दे सकता है। क्या वो कह सकता है आपको what is the unit and unit and dimension of gravitational constant G, ठीक है ना। तो आगे फार्मूला लिखा हो चाहे ना लिखा हो, आपने इस क्वेश्चन के अंदर ये फार्मूले को प्रूव करके बताना है कि इस फार्मूले की डायमेंशन क्या बनेगी, और फिर डायमेंशन के बाद आपने प्रूव करके बताना है कि इसी फार्मूले के अंदर कांस्टेंट जी का यूनिट क्या होगा। तो मैंने वेरी इजी वे में आपको समझाने की कोशिश की है, आप एक दफा पढ़ेंगे फिर भी आपको कोई इशू हुआ, कोई प्रॉब्लम हुई, कोई क्यूरी हुई तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखें ये नेक्स्ट पेज है आपका, इसके ऊपर आपको ना प्रीवियस क्वेश्चन नंबर 6 की, अ, 3 लाइंस आपको शो हो रही हैं, उस क्वेश्चन का आंसर यहां पर भी लिखा हुआ है।
अब आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपके पास सेवन है, show that Einstein equation E बराबर है M C square dimensionally correct. कहता है क्या आइंस्टाइन ने जो इक्वेशन दी है अपनी, इसको डायमेंशनली अगर हम करेक्ट करें, लेफ्ट हैंड साइड को रखें ई, राइट हैंड साइड को रखें एम सी स्क्वायर, क्या इसको प्रूव करें तो left hand side is equal to right hand side ठीक आती है कि नहीं ठीक आती, यानी कि आइंस्टाइन ने जो इक्वेशन दी है ये ठीक दी है कि नहीं ठीक दी। मैंने इजी वे में आपको डायमेंशनली इसको प्रूव्ड करेक्ट करके आपको बताया। तो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। मैंने दो तीन ऐसे क्वेश्चन प्रीवियसली बोल चुका हूं जो कि बहुत ज्यादा पेपर में आते हैं। तो ये क्वेश्चन ऐसा है जो हर साल नहीं, एक साल छोड़ के नहीं, अगर किसी स्टूडेंट को फर्स्ट पेपर के अंदर, मतलब, अ, किसी का फर्स्ट, अ, दिन के वक्त जो पेपर है, फर्स्ट पेपर है उसका, अगर उसमें नहीं ये क्वेश्चन आया हुआ तो सेकंड टाइम के पेपर में ये क्वेश्चन लाजमी वो पूछता है स्टूडेंट्स। आपने इस क्वेश्चन को कभी भी इग्नोर नहीं करना, कभी भी इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा, अब आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन शो हो रहा है पेज नंबर फाइव के ऊपर, ये क्वेश्चन है question number eight, very very important student, ये भी क्वेश्चन है। जैसे मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन नंबर सेवन बताया है, आइंस्टाइन की इक्वेशन बहुत दफा पूछता है, अगर फर्स्ट पेपर में नहीं पूछता तो सेकंड टाइम के पेपर में वो पूछता है। तो स्टूडेंट्स ये भी क्वेश्चन वैसा ही है, ये दो क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? कहता है जो आपकी इक्वेशन है ना, V F is equal to V I plus A T square, इसको डायमेंशनली करेक्ट करके बताओ, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड पे आप क्या रखेंगे, V F final velocity, right hand side के ऊपर आप क्या रखेंगे, V I plus A T square means initial velocity plus acceleration और टी स्क्वायर मींस टाइम। इसको आपने करेक्ट प्रूव करके बताना है। लेफ्ट हैंड साइड को is equal to right hand side करना है स्टूडेंट्स, जैसे आपको लिखा हुआ है ऐसे कीजिएगा, पेपर में मार्क्स आएंगे। हाँ अगर आप किसी नोट्स में भी कर रहे हैं आपको वहां से इजीनेस लगती है करें, मैं ये नहीं कहता कि मैं आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा रहा कि आप इन्हीं चीजों को करें, आपको कहीं और से याद है तो हाँ उसको याद, इसी क्वेश्चन को वहां से याद आपने किया हुआ है रखें याद, लेकिन ये क्वेश्चन आपने करना लाजमी है, इसको छोड़ना नहीं है, इग्नोर नहीं कभी करना इन क्वेश्चंस को। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा आपका पेज नंबर सिक्स, इसके ऊपर क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर नाइन आपको शो हो रहा है, difference between radian and steradian, most important ये भी क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हर बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। अच्छा इस क्वेश्चन को ना वो पूछता कैसे है, मैं आपको ना डिफरेंट सिचुएशंस भी साथ बताऊंगा, आपने नोट डाउन करते जाना है। नंबर वन देखिएगा, आपको ऐसे ही कहेगा डिफरेंशिएट या डिफरेंस बिटवीन या write down the difference between radian and steradian. तो रेडियन एक ऐसा एंगल होता है जो प्लेन एंगल, अच्छा रेडियन को ना प्लेन एंगल कहते हैं, टू डायमेंशनल यानी कि टू डी एंगल इसको कहते हैं। मतलब क्या, आपने पढ़ा ना एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अंदर जब भी आप किसी भी क्वेश्चन में सिर्फ एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को पढ़ते हैं ना, उसके अंदर दी गई हुई रिक्वायरमेंट्स को पढ़ते हैं, तो याद रखिएगा ये आपका कहलाता है रेडियन।
ओके, अब रेडियन को प्लेन भी कहते हैं, तो आपसे वो क्वेश्चन कह सकता है डिफाइन प्लेन एंगल, तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो आपको रेडियन की डेफिनेशन पूछ रहा है, ठीक है ना। आपसे वो ये भी कह सकता है डिफाइन टू डी एंगल, तो two D angle, two dimensional angle मतलब आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, रेडियन ही पूछ रहा है। अब स्टीरेडियन की बात करते हैं। स्टीरेडियन का जो दूसरा नाम है वो कहता है सॉलिड एंगल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, वो अक्सर उसने पेपर में ये कहा हुआ है, आपको प्रीवियस 15 टू 20 ईयर के पेपर उठाए ना तो आपको उसने कहा हुआ है कि what is a solid angle या डिफाइन सॉलिड एंगल, तो मतलब वो स्टीरेडियन की आपको डेफिनेशन पूछ रहा है, ठीक है ना। तो स्टीरेडियन का दूसरा नाम क्या हुआ, सॉलिड एंगल। स्टीरेडियन का तीसरा नाम क्या है, इसको कहते हैं थ्री डिमेंशनल एंगल, ठीक है, इसको स्पेस भी कहते हैं। तो आपसे वो क्या पूछ सकता है क्वेश्चन स्टीरेडियन का, डिफाइन स्टीरेडियन, या आपको वो कह सकता है डिफाइन सॉलिड एंगल, या आपको कह सकता है डिफाइन थ्री डी एंगल, या आपको कह सकता है डिफाइन प्लेन। तो एक ऐसा एंगल जिसमें तीन आपको एंगल्स शो होते हैं, कौन सा थ्री डिमेंशनल एंगल ही होता है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और फिर इसके बाद जेड एक्सिस जिसको जी एक्सिस भी कहते हैं। तो ऐसी रिक्वायरमेंट्स, ऐसी टर्म्स जो इन तीन एंगल्स के अंदर हम रिक्वायरमेंट्स पढ़ते हैं उसको हम स्टीरेडियन कहते हैं। तो मैंने आपसे इस क्वेश्चन की डिफरेंट डिफरेंट अदर नेम भी शेयर कर, शेयर कर दिया आपसे कि वो पेपर में किस तरह इसको पूछ सकता है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। अब देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 10, वो है डिफाइन सिग्निफिकेंट फिगर, एक्सप्लेन करो विद एग्जांपल। अब सिग्निफिकेंट फिगर की आपने क्या करना है, डेफिनेशन लिखनी है, चाहे आपको आपकी बुक से याद है वहां से कर लो, आपको आपके नोट से याद है वहां से कर लो विद एग्जांपल, या आपको ये मैंने दी हुई है डेफिनेशन बहुत सिंपल वर्ड्स में, ए, ए, मतलब मैंने लिख के दी हुई है ताकि आपको याद करने में परे-, परेशानी ना हो, क्योंकि आपको पता है स्टूडेंट्स आपने मिनिमम 100 तो आपने डेफिनेशन पूरी सब्जेक्ट के अंदर याद करनी होती है, तो आपको अगर वर्ड्स जो है मुश्किल लगते हैं ना तो आप सिंपल वर्ड्स में लिखो, तो आपका पेपर के अंदर सिर्फ वो, वो सिर्फ यही चेक करता है कि आपने क्या जो क्वेश्चन उसने पूछा हुआ है उसका मेन आइडिया लिख दिया है ना, चाहे वर्ड्स आपके सिंपल हों चाहे वर्ड्स आपके डिफिकल्ट थोड़े से हों। तो ये स्टूडेंट्स मैंने क्वेश्चन नंबर 10 आपसे शेयर कर दिया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा आपका पेज नंबर 7 क्वेश्चन नंबर आपका है 11। वो क्वेश्चन नंबर 11 आपको कहता है define and explain the scientific notation with example. तो आप स्टूडेंट्स को पता है आपकी बुक के अंदर भी साइंटिफिक नोटेशन की डेफिनेशन लिखी हुई है। आई होप सो अब आपको ना ये चीज समझाने की जरूरत नहीं है, ये तो सिंपल वो डेफिनेशंस हैं जो स्टूडेंट्स आपने की ही होती हैं। मेरा मेन मकसद ये है कि आपको वो चीज समझाऊं जिस क्वेश्चन में मुझे लग रहा है कि आप स्टूडेंट्स को याद करने में प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपको वो थोड़ा सा सेंट्रल आइडिया दे दिया जाए उस क्वेश्चन का तो आप उसको अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाओगे। तो इस क्वेश्चन को आपने याद करना है विद एग्जांपल, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, question number 12, very very important student, ये भी क्वेश्चन है। वो क्या है क्वेश्चन, कहता है, कहता है आप in your opinion how would you minimize the systematic error, यानी कि सिस्टमैटिक एरर को हम किस तरह मिनिमाइज, रिड्यूस भी वर्ड वो कह सकता है, डिक्रीज भी वर्ड वो कह सकता है, ठीक है ना स्टूडेंट्स।
इन वर्ड्स को याद रखिएगा, पेपर में वो ये वर्ड्स यूज कर सकता है। आप मिनिमाइज को याद करके जाते हो, उसकी जगह रिड्यूस भी वो कह सकता है, उसकी जगह आपको वो डिक्रीज वर्ड भी यूज, यूज कर सकता है। तो वो आपको कहता है कि सिस्टमेटिक एरर को हम किस तरह यूज, किस तरह उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं। तो सिस्टमेटिक एरर को रिड्यूस करने का क्या तरीका है, आप क्या करो, आप अच्छी अच्छी मतलब आप करेक्ट, अ, अ, Measurements लो, आप कोई फॉल्ट ना करो। तो ये सिंपल वर्ड्स में मैंने लिखा हुआ है, आप इस क्वेश्चन को इस तरह याद कर लीजिएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 13 के ऊपर मूव ऑन करते हैं। तो स्टूडेंट्स अब अपना क्वेश्चन नंबर 13 अपना देखें, व्हाट इज द या write down the characteristics of an ideal standard. ये क्वेश्चन आपको आया भी हुआ है, ठीक है ना, अ, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अक्सर इस क्वेश्चन को आपके सर या आपके टीचर्स वगैरह नहीं कराते कॉलेज में या स्कूल उसमें अकेडमी वगैरह में, ठीक है ना। तो इस देखो आइडियल स्टैंडर्ड की खसूसियत क्या है, पहले ये समझो आइडियल स्टैंडर्ड होता क्या है। आइडियल स्टैंडर्ड ऐसा स्टैंडर्ड जिस ऐसी वो इंस्ट्रूमेंट्स जिसकी मदद से हम Measurement लेते हैं, ठीक है ना स्टूडेंट्स। मिसाल के तौर पर screw gauge, stop watch, vernier caliper, तो ये आपके क्या हैं, ये आपके स्टैंडर्ड्स हैं। तो इनकी एक आइडियल स्टैंडर्ड की अच्छी खसूसियत क्या होती है, नंबर वन वो इजीली अवेलेबल होता है, ठीक है ना। इन इस क्वेश्चन के जो आंसर है वो नेक्स्ट पेज के ऊपर आपको शो हो रहा होगा, लेकिन मैं बता देता हूँ ये इजीली अवेलेबल होगा। दूसरा कंसिस्टेंट होगा, मतलब ये एक तो मार्केट में आसानी से ये मिल सकेगा, दूसरा स्टूडेंट्स ये कंसिस्टेंटली काम करेगा, मुसलसल काम करेगा, कभी भी थकेगा नहीं। ये नहीं करेगा कि दो दफा Measurement ली तो ठीक थी, तीसरी दफा Measurement वो गलत देना शुरू हो गया, ठीक है। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो तीसरी दफा में गलत Measurement देना शुरू हो जाए वो फिर आपका आइडियल स्टैंडर्ड नहीं कहलाता। अच्छा तो स्टूडेंट्स अब देखिएगा, अब आपको लास्ट पेज शो हो रहा होगा, पेज नंबर 8 है आपका, क्वेश्चन नंबर 14 कहता है how many nano seconds are in one year. ये ऐसा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स जो आपको मोस्टली वो रिपीटेबल ये क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा दफा ये पूछता है Punjab के किसी भी बोर्ड से अगर आप बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। तो नैनो सेकंड एक ईयर में कितने हैं, तो आपने एक ईयर में पहले ये ढूंढना है एक ईयर में टोटल दिन कितने होते हैं, 365, उन एक ईयर और एक दिन में घंटे कितने होते हैं 24, फिर मिनट कितने होते हैं 60, फिर सेकंड्स कितने होते हैं तो 60 वो भी। तो आप इस तरह नैनो सेकंड्स तक पहुंच जाएंगे, आंसर आपको नीचे अवेलेबल है। लेकिन ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है, कहता है how many seconds are in one year, तो एक साल में सेकंड्स कितने होते हैं। तो जहां तक मैंने सेकंड्स के ऊपर आपको मार्कर से मैंने बॉक्स बनाया हुआ है, यहां तक आप सेकंड्स का अगर ये क्वेश्चन आ जाए how many seconds in one year तो आप यहां तक लिखेंगे, लेकिन अगर आ जाए how many nano seconds in one year तो आप कंप्लीट लिखेंगे। ये नहीं समझेंगे कि सेकंड के बाद जो छोटा सा पोर्शन है वो नैनो सेकंड के आंसर के अंदर आएगा, नहीं, आप कंप्लीट आंसर को लिखेंगे। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 14 हो गया। क्वेश्चन नंबर 15 और लास्ट देखें, कहता है कि मेथड्स बताएं to reduce the uncertainty in timing of experiment. Timing experiment means हम जब एक्सपेरिमेंट करते हैं ना वर्नियर कैलिपर के थ्रू, स्क्रू गेज के थ्रू, उसके अलावा हम स्टॉप वॉच के थ्रू। तो स्टूडेंट्स इसके अंदर जो हमें अनसर्टेनिटी मिलती है, यानी कि वो वैल्यूज जो हमारे आंसर के साथ मैच नहीं करती, मिसाल के तौर पर हमारा आंसर आना चाहिए 80, आंसर आता है 75, तो डिफरेंस कितने का आया 5 का, तो ये 5 क्या है, अनसर्टेनिटी है। कभी 5 का 5 आ जाता है, कभी हमारा 76 आ जाता है, तो 76 80 में से निकालें तो 4 आ जाएगा, कभी 5 आ गया, कभी आपकी अनसर्टेनिटी 3 आ गई। तो कहता है इसको रिड्यूस करना है, इसको कम करना है, तो आपने जब फाइनल रिजल्ट लिखना है तो उसके अंदर आप किस तरह लिखेंगे, तो आपको आंसर में दिया गया हुआ है, आप यही आंसर कीजिएगा स्टूडेंट्स, ये बहुत ईजी वे में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आपको वो एक मेथड भी पूछ सकता है, दो मेथड्स भी वो पूछ सकता है। तो ये मैंने दो मेथड्स लिखे हुए हैं ताकि आपको अगर एक पूछे ना तो आप इन दोनों में से कोई एक कर दीजिएगा। नंबर 1 कहता है, कहता है आपको जितनी भी अनसर्टेनिटी आ रही है ना, चाहे वो 5 आई हैं 10 आई हैं, उन तमाम को मल्टीप्लाई करें, ठीक है। मल्टीप्लाई करने के बाद उनका एवरेज ले लें, यानी कि डिवाइड 2 से कर दें, ओके। दूसरा वो क्या कहता है, कहता है इन तमाम वैल्यूज को बार बार नोट करें और क्लॉक पर, क्लॉक का ये मतलब है कि जैसे स्क्रू गेज या स्टॉप वॉच के ऊपर आपको स्क्रीन विंडो नजर आ रही होती है ना, उसके ऊपर नोट करते जाएं। आपको जितने मिनट में आपको ये नजर आता है ना कि मेरा यहाँ पे आके अनसर्टेनिटी आ रही है, उस मिनट को आप क्या करें, डिवाइड कर लें 2 के ऊपर, तो आपका जो आंसर वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मतलब उस इंस्ट्रूमेंट, उस मेजरमेंट के अंदर अनसर्टेनिटी दूर हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स ये थे आपके 15 क्वेश्चंस जो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट करेंगे आपके पेपर के अंदर। तो I hope so आप इन, अ, क्वेश्चन को ज्यादा अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा।
ये वो तमाम 15 क्वेश्चन थे प्लस उनका सोल्यूशन था जो आप स्टूडेंट्स को इस साल annual exams 2023 के रिलेटेड बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा। I hope so आप स्टूडेंट्स इस वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठाएंगे। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा ताकि स्टूडेंट्स आपके साथ साथ उनका भी बेनिफिट हो, वो भी ये अच्छे ईजी क्वेश्चन के आंसर जो हैं वो याद कर पाएँ। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, अपने इस यूट्यूब चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।